दोस्तों बात करें आज इस वीडियो में हम बात करने वाले worst Phone की, यानी कि कुछ ऐसे worst Phone जो कि आप लोगों को ध्यान में रखना जरूरी है। अब मैं मतलब ऐसे गिने चुने फोन के बारे में बात नहीं करने वाला कि ये फोन मत खरीदो, ये फोन मत खरीदो, ऐसे नहीं। ऑल टाइम Worst Phones के बारे में बात होने वाली। वीडियो पूरा एंड तक देखना क्योंकि लास्ट में एक बहुत एक इंपॉर्टेंट फोन के बारे में बताया है जिससे काफी सारे लोगों की हेल्प हो सकती है अगर उस फोन को ना खरीदे तो। वीडियो पसंद आए लाइक करो। चैनल में देख रहा हूँ काफी सारे लोग वीडियो को देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे, तो किस बात का इंतजार है, subscribe to the channel dude. लेकिन सबसे पहले यहाँ पे बात करने वाला हूँ ZTE के फोन के बारे में। वेल, ZTE के फोन इंडिया में आते नहीं है, लेकिन पिछले साल यानी कि 2021 की बात कर ले, उन्होंने अपना फोन निकाला था ZTE Axon के अंदर, जिसके अंदर अंडर डिस्प्ले सेल्फी कैमरा था। अब अंडर डिस्प्ले सेल्फी कैमरा तो भले बत्तीस मेगापिक्सल का था, लेकिन वो बिल्कुल ही यूजलेस चीज थी क्योंकि वहां पे वो दो मेगापिक्सल जैसी फोटोग्राफ भी नहीं ले पा रहा था। ऐसा लग रहा था कि वीजे कैमरा से फोटोग्राफ ले ली। अब देखा तो ZTE वाले क्या कर रहे थे, रेस में कूद रहे थे और ये दिखाना चाहते थे कि सबसे पहले मार्केट में चीज लेके आ गए, भले चीज यहाँ पे तैयार ना हो। इवन बात करें सैमसंग के गैलेक्सी Z Fold 3 में भी अंडर डिस्प्ले कैमरा था, लेकिन सैमसंग वालों ने वहां स्मार्टनेस दिखाई। उन्हें मालूम था ये जो कैमरा है इससे कोई भी ढंग से सेल्फी नहीं ले सकता, ये सिर्फ एक नाम का कैमरा दिखाने के लिए लोग डाल रहे हैं। असली सेल्फी लेने के लिए जो सामने की तरफ जो स्क्रीन रहती है ना, उसके अंदर पंच होल के अंदर अलग से कैमरा दिया था, क्योंकि उन्हें मालूम था ये टेक्नोलॉजी अभी तैयार नहीं है। हालांकि ZTE वालों ने भी यही किया। तो देखा तो अंडर डिस्प्ले टेक्नोलॉजी देखने सुनने में बहुत ज्यादा अच्छी लगती है, लेकिन जब प्रैक्टिकल यूज में बात आती है ना तो इतनी कोई खास नहीं है। मतलब कि इससे बेटर रहता है कि फोन से कैमरे हटा दो और ऑल स्क्रीन फोन दे दो। ऐसी क्वालिटी इसकी सेल्फीज का आदमी क्या करेगा। ये इवन देखा जाए तो क्वालिटी और बेकार हो जाती है जब वीडियो कॉल वगैरह यूज करते हो। तो हाँ, ये एक सोचने वाली बात है। अब मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ एक ऐसी कंपनी के बारे में, मतलब जिसके बारे में मैं कह सकता हूँ कि उससे दूसरी कंपनी को सीखना चाहिए कि कैसे एक मोबाइल फोन को नहीं बनाना चाहिए। मतलब बात कर रहा हूँ Microsoft की। Microsoft ने विंडोज फोन के अंदर जो कांड किया, कारनामे किए, वो हमने देखे। इसके बाद देखा तो Nokia के साथ उन्होंने कबाड़ा कर दिया। मतलब खुद सोचा, Nokia जैसा बड़ा ब्रांड आज से 10 साल पहले भी उसकी क्या वैल्यू थी, कितने बढ़िया फोन बनाता था, वो Nokia ब्रांड को लिया, Nokia ब्रांड का कचरा करके Microsoft मोबाइल बना दिया। इसके बाद उन्होंने काफी सारी चीजें करी और लेटेस्ट एग्जांपल ले तो अभी तक नहीं मान रहे Microsoft वाले, इनके बस का है नहीं फोन बनाना, फिर भी फोन बनाते हैं। और लेटेस्ट फोन के बारे में बात करें Microsoft Surface Duo 2, अब देखा तो पहले फोन के अंदर रियर कैमरा नहीं था, इस बार रियर कैमरा डाला तो पूरी तरीके से खुलता नहीं था इनका फोन। इवन बात करें MKBHD ने बस्ट ऑफ द ईयर यानी कि इस साल का सबसे बेकार फोन का जो अवार्ड होता है वो भी Microsoft Surface Duo को दिया था। इसके अंदर इसे आप खोलते थे तो स्क्रीन काफी ज्यादा कट जाती थी, हिंज की क्वालिटी काफी ज्यादा अच्छी है, लेकिन प्रैक्टिकल पर्सपेक्टिव से नहीं है। सॉफ्टवेयर भी देखा जाए तो विंडोज का लुक एंड फील देने की कोशिश की है, लेकिन इंटरनली android है।
जो ऐप्स है वो फुल स्क्रीन का अच्छे तरीके से यहाँ पे यूज नहीं कर पाती। तो देखा जाए तो किस तरीके से फोन नहीं बनाना चाहिए, ये बाकी सारी कंपनी को Microsoft से सीखना चाहिए, ये बात है मतलब। और इसके बाद मैं बात करने वाला हूँ Blackberry के बारे में। अब मैं Blackberry के उन पुराने फोन्स के बारे में बात नहीं करने वाला जो अपनी प्राइवेसी फोकस थे, Blackberry ओएस पे चलते थे। यार वो जमाना था Blackberry के पास, काफी अच्छे प्रोडक्ट्स बनाते थे। लेकिन यहाँ बात करूँ Blackberry के पहले android phone का, वो था Blackberry प्रिव। अब प्रिव का मतलब यहाँ पे प्रिविलेज बोला गया था, कुछ जगह प्राइवेसी बोला गया था। हालांकि फोन के अंदर बात ये थी कि टच स्क्रीन का फोन था, देखने सुनने में अच्छा था, लेकिन टेक्निकली देखा तो one of the worst implementation था android phone के अंदर। क्यूआरटी कीपैड के साथ था और जितनी चीजें क्लेम की गई थी वो था। बेसिकली बात की जाए ना तो Blackberry वाले यहाँ पे Blackberry ओएस को छोड़ के android के ऊपर कूद रहे थे, लेकिन इतनी बड़ी छलांग लगाने के बावजूद भी यार उनको उनकी जो नैया थी वो डूब गई यहाँ पे। और ऐसे ही बारी आती है यहाँ पे मोटोरोला की। अब मोटोरोला ने बात करें तो अभी इस समय मोटोरोला वाले काफी अच्छे फोन बना रहे हैं, लेकिन आज से कुछ साल पहले तो मोटोरोला वाले काफी ज्यादा अजीबोगरीब हरकतें कर रहे थे। जैसे बात करें मोटो जी सीरीज की, अब इसके अंदर ये लोग पीछे मॉडलर वाला कंसेप्ट लाए थे। अब देखने सुनने में चीज काफी अच्छी लगती थी कि पीछे आप अलग अलग चीजें चिपका सकते हो, लेकिन इंप्लीमेंटेशन बहुत ज्यादा खराब था। पीछे आप अलग अलग चीजें लगा के फोन की फंक्शनलिटी बढ़ा सकते हो, लेकिन कोई भी आदमी यह है जो फोन खरीदेगा वो जबरदस्ती का एक एक्स्ट्रा मॉड नहीं खरीदने वाला, बैटरी के लिए, स्पीकर के लिए, प्रोजेक्टर के लिए, कैमरा के लिए। इवन हैसलब्लैड का नाम उन्होंने खराब कर दिया था उस जमाने में, जहां पे जूम वाला कैमरे का मॉड्यूल लेकर आए थे सबसे पहले। जी हाँ, इस तरीके की कुछ चीजें उन्होंने करी थी और काफी बुरी तरीके से यहाँ पे फेल हुए थे। और जबरदस्ती मोटो मॉड्स वाला कंसेप्ट इन्होंने बोला था कि हमारा क्रॉस जनरेशन कंपैटिबल होगा और आने वाले फ्यूचर फोन्स में चलेगा। कुछ सालों तक तो जबरदस्ती इस चीज को यहाँ पे खींचा था। यहाँ पे एलजी को पहला फोन निकाल के अकल आ गई थी, मॉडल कंसेप्ट नहीं चलने वाला, लेकिन मोटोरोला ने खींचा और उसके बाद भी नहीं चला। हालांकि वो एक जमाना ऐसा था जब मोटोरोला यहाँ पे बिल्कुल ही बेकार काम करती थी, अच्छे फोन्स भी नहीं आते थे, ओवर प्राइस्ड होते थे और कुछ कम नहीं करती थी। लेकिन हाँ, 2021 में मैं मानता हूँ मोटोरोला ने काफी अच्छे काम किए और काफी बड़ा एक इंप्रूवमेंट किया। हालांकि ऐसी अजीबोगरीब चीजें ना करते हुए सिर्फ वही बेसिक चीजें करो जो लोगों को यहाँ पे चाहिए, यही सबसे आसान तरीका है यहाँ पे अपनी एक जगह बनाने का। शायद मोटोरोला वाले अपनी एक अलग पोजीशन बना ले 2022 के अंदर। इसके साथ ही बात करें HTC के बारे में। अब HTC के साथ क्या कहानी उल्टी है, जैसे मोटोरोला एक जमाने में खराब फोन बना रही थी, अब अच्छे बना रही है, HTC ने उल्टा ही कर दिया। एक जमाने में HTC one series के बहुत अच्छे फोन आते थे, ये लोग अल्ट्रा पिक्सल पे फोकस करते थे, फिर धीरे धीरे क्वालिटी ज्यादा खराब होती चली गई, प्रोडक्ट्स में वो दम नहीं था, हार्डवेयर में वो दम नहीं आ रहा था, स्पेसिफिकेशन नहीं था, इवन प्राइस पॉइंट के मामले में लोग कंपीट नहीं कर पा रहे थे और कोई नई चीज यहाँ पे देखने को नहीं मिल रही थी। और यही देखा तो पिछले कुछ सालों में HTC का नामो निशान यहाँ पे मिट चुका है और पिछले कुछ समय में जो इनके फोन्स आए वो बहुत ही ज्यादा बेकार फोन है। मतलब ऐसी पुरानी आउटडेटेड स्पेसिफिकेशन है उसे 2 से 3 साल पहले फोन्स में देखने को मिलती थी वो चीज़ें अब यहाँ पे लॉन्च हो रहे हैं। यार HTC से उम्मीदें काफ़ी ज़्यादा थी। एक ज़माने में इंडिया में बहुत अच्छे फोन्स बनाते थे, काम ये लोग अच्छा करते थे, टीयर वन ब्रांड में आते थे, सैमसंग एलजी के बाद HTC का नाम आता था। लेकिन जैसे ही एलजी ने यहाँ पे मोबाइल फोन डिवीजन को टाटा बाय बाय बोला, शायद HTC वाले भी यहाँ पे कुछ ऐसा कर सकते हैं, लेकिन मोबाइल फोन के अंदर यार चीज़ें इतनी खास नहीं चल रही। और इसी के साथ ही बात करें तो यहाँ पे worst Phone की कैटेगरी में हम लिख सकते हैं Xiaomi का Mi Mix Alpha। अब देखा तो Xiaomi वालों ने काफ़ी अच्छे फ़ोन बनाए, लेकिन Mi Mix Alpha के साथ बात ये थी कि इन्होंने एक ऐसा फ़ोन बनाया था जो सिर्फ ये बना सकते थे, इसलिए उन्होंने बस बना दिया, लेकिन इसका कुछ मतलब नहीं था। पहली बात, चारों तरफ डिस्प्ले दे दिया, हाँ पता चल गया कि इस टाइप का एक फ़ोन बन सकता है, डिस्प्ले दे सकता है, लेकिन इसमें कोई प्रैक्टिकली वालिटी वाली चीज़ नहीं थी। फ़ोन से इमेजेस लेने में दिक्कत आती थी, फ़ोन को पकड़ने में, होल्ड करने में दिक्कत आ सकती है। इसके साथ ही बात किया तो फ़ोन के अंदर ड्यूरेबिलिटीज़ के इश्यूज आ सकते हैं, कहीं से भी गिर के आसान तरीके से फूट सकता है। कंसेप्ट अच्छा था, आप दिखा सकते हो कि इस टाइप का फोन आप बना सकते हो तो बना दिया, लेकिन क्या ये सच में काम का है? इवन बात किया तो Xiaomi ने बोला था कि इस फोन को हम यहाँ पे ले जाके बेचेंगे भी, लेकिन उन्हें पता है कि इस टाइप का फोन पहली बात तो बनाना महंगा और इतना बड़ा महंगा फोन लेकर जाएंगे वो भी प्रैक्टिकल यूज में नहीं रहेगा, इसलिए उन्होंने कभी मार्केट में यहाँ पे लेकर नहीं आए। और इसके बाद बारी आती है हमारे Nokia की। अब देखा तो Nokia का नाम बहुत लंबे समय से चल रहा है, HMD ग्लोबल के बाद काफी सारे फोन निकाले, लेकिन अभी तक उनका सिर्फ एक ही फ्लैगशिप फोन आता और वो है Nokia का 9 प्योर व्यू। याद है आपको प्योर व्यू के अंदर पांच कैमरे होते थे। अब बात करूं आप लोग को उस पांच कैमरे में यूजेबल कैमरा तो एक था, चार कैमरे यूजलेस थे, फोटोग्राफी क्वालिटी खराब आती थी। यहां तक कि Nokia वालों ने प्रॉमिस किया था कि स्टॉक android देंगे और android में अपडेट्स देंगे, लेकिन पता है कहानी उल्टी हो गई, लेटेस्ट android का अपडेट वो नहीं ले रहा है। अभी उन्होंने मना कर दिया कि android वर्जन के आगे वो अपडेट नहीं दे पाएंगे। इसके साथ ही अपडेट्स इनके फोन में बग्स आ गए। यहाँ पे Nokia प्योर व्यू का नाम लाके कैमरे को अच्छा करने की कोशिश कर रही थी, कैमरे में फीचर्स डाल रही थी, लेकिन वो सारी चीजें भी यहाँ पे नहीं कर पाई। यानी कि जितना अच्छा यहाँ पे Nokia से उम्मीदें थी वो सारी चीजें यहाँ पे वो लोग फुलफिल नहीं कर पाए। यार ये काफी बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। मतलब एक जमाने में Nokia किंग बैठता था, अभी के समय में Nokia का यहाँ नामो निशान मिट गया है। और Nokia 9 प्योर व्यू उनकी कैटेगरी में सबसे worst Phone की कैटेगरी में ही आता है, क्योंकि एक्सपेक्टेशन इससे बहुत ज्यादा थी, वो एक्सपेक्टेशन ये फुलफिल नहीं कर पाया। इवन अपडेट्स वाली सिचुएशन भी थी, और यहां तक की सिचुएशन जो रहती है ना, ये पहले से ज्यादा बद से बदतर होती चली गई। ये कहानी होती है यहाँ पे Nokia के बारे में। और इसी के साथ ही यहाँ पे बात करने वाला एक इंडियन smartphone कंपनी की, जिसका नाम यहाँ पे शायद आप लोगों ने नहीं सुना होगा। इस कंपनी का नाम था विकेड लीक। अब देखा तो 2014 के अराउंड जब इंडिया में Xiaomi अपनी जगह बना रही थी, वन प्लस भी आई थी इंडिया में, उस समय ओप्पो वीवो भी अपनी जगह बना रहे थे। ये उसी समय कंपनी आई थी विकेड लीक। और उस समय smartphone का मार्केट बहुत अलग होता था। उस समय नंबर वन कंपनी माइक्रोमैक्स हुआ करती थी, सैमसंग कोशिश कर रही थी कुछ आगे निकलने का, और विकेड लीक आके कहते कि हमारा फोन में स्पेशल कोटिंग लगी और दुनिया का पहला हाइड्रोफोबिक फोन है। अब ये मार्केटिंग टर्म तक क्या था, लेकिन कह रहे थे कि वाटर से हमारा फोन डैमेज नहीं होगा। कहानी काफी अच्छी लग रही थी इनकी, लेकिन इनका फोन भी मार्केट में नहीं चला।
देखा जाए तो इसको भी हम worst Phone की कैटेगरी में ही कह सकते हैं, या फिर failed फ़ोन की कैटेगरी में कह सकते हैं। मतलब ये वही बात होती है कि अपने ज़ोर शोर से यहाँ पे चीजें बताई, लेकिन यहाँ पे मार्केट में कुछ नहीं हो पाया। ऐसे एक और कंपनी का नाम ले सकता हूँ, क्रियो का। क्रियो भी एक इंडियन कंपनी थी, उसने तो ऐसी बातें करी थी, बोला था कि आप एक बार फोन लो हर महीने उसमें अपडेट आएगा। पहला अपडेट ही उसमें डिले हो गया। क्रियो मार्क वन फोन था, बोला था हर महीने आपको एक नया फोन में अपडेट देंगे, ये चीज भी फेल हो गई। देखा है तो वादे बड़े बड़े लोग करते, लेकिन जब उसे डिलीवर करने की बारी आती है वो वहां फेल हो जाते हैं। उम्मीद है कि अभी लावा माइक्रोमैक्स इसी सस्टेन करें और अच्छा काम करें यहाँ पे, लेकिन इससे पहले इंडियन स्टार्टअप्स भी मोबाइल फोन के क्षेत्र में उतर चुके हैं, इन्होंने काम भी किया है, लेकिन बुरी तरीके से यहाँ पे फेल हुए हैं और अपनी नाक ही इन्होंने कटवाई है। अब देखते हैं कि आने वाले समय में बाकी इंडियन smartphone कंपनीज यहाँ पे क्या करती हैं। ये भी कुछ ऐसे फोन है जिनमें शायद आप लोगों को पता नहीं होगा, तो शायद इनके बारे में आप लोगों को बता देता हूँ। और ऐसी बात करें Apple की, तो क्या लगता है Apple को? Apple ने अभी तक अपनी आईफोन के अंदर सीरीज में कोई गलती नहीं करी होगी। वेल Apple का यहाँ पे आईफोन 5C आता है। आईफोन 5C launch किया गया था आईफोन 5s के बाद, और आईफोन 5 का ही डाउनग्रेडेड वर्जन था। अब देखा तो Apple वालों ने सोचा था कि आईफोन 5C ले जाके बेचेंगे तो बिक जाएगा, लोग इसे खरीद लेंगे, पसंद करेंगे, सस्ता आईफोन है ना। उल्टा हुआ, आईफोन 5s के पीछे लोग भागे क्योंकि वो ज्यादा प्रीमियम था, देखने में अच्छा लगता था। आईफोन 5C में प्लास्टिक बिल्ड थी, लोगों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आई चीज। लोग एक सस्ता आईफोन लेना तो चाहते हैं, लेकिन उसके अंदर कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहते। वो चाहते हैं कि अगर सस्ते मिले तो भी प्रीमियमनेस मिले। वो चीज यहाँ पे आईफोन 5C से दूर थी। अब इसीलिए Apple वालों ने आईफोन 5C के बाद कंसेप्ट को छोड़ा, सी सीरीज में कोई भी फोन देखने को नहीं मिला और दोबारा से चीजें इन्वेंट करे और नई नई चीजें लेके आए कि हाँ उनकी जो प्रीमियमनेस है वो भी मेंटेन रहे और एक थोड़ा सा अफोर्डेबल प्राइस सेगमेंट भी आ जाए। ये चीज यहाँ पे करें। जबरदस्ती का एक सस्ता आईफोन बना के उन्होंने यहाँ पे गलती कर दी थी, ये भी एक चीज है। और ऐसी मैं बात करने वाला हूँ Asus के बारे में। अब देखा तो Asus की कहानी बहुत ही ज्यादा अजीबोगरीब है। मतलब एक सेकंड में अप, एक सेकंड में डाउन, हर साल की यही कहानी चल रही थी। देखा तो Asus ने शुरुआत करी थी अपने कुछ पैड फोन वाली चीजों से, कुछ टैबलेट्स वगैरह बनाए थे, इवन नेक्सस के साथ एक टैबलेट बनाया था। लेकिन Asus का जो पैड फोन था वो एक यूनिक कंसेप्ट के साथ था। उसे एक मोबाइल फोन के तरीके से यूज कर लो, एक डॉक में वगैरह में लगा के उसे टैबलेट के तरीके से यूज कर लो। यह देखने सुनने में कंसेप्ट अच्छा था, लेकिन Asus वाले जो Zenfone की सीरीज थी तब अच्छा नहीं कर रही थी। लेकिन फिर Zenfone 1 की सीरीज आती जब इंटेल का प्रोसेसर आता है, फिर Zenfone 2 आता है, इसमें लेजर वाले कुछ फोन्स आते हैं, ये कुछ फोन अच्छे होते हैं। लेकिन फिर Zenfone 3, Zenfone 4 में कचरा कर देते। फिर Zenfone 5Z के टाइम पे काफी अच्छे फोन ये लोग बनाते हैं। यहां तक की बात करें Max Pro M1, M2 कितने बढ़िया फोन थे। और उसके बाद देखा जाए तो ROG phone के पीछे भाग रहे हैं और कहानी इनकी अजीब है। मतलब एक बात बताऊं आप लोगों को, Asus वाले कभी कभी बहुत अच्छे काम करते हैं, बहुत ही जबरदस्त फोन निकालते हैं, मजा आ जाता है कि हाँ हम लोग ऐसे फोन लेना चाहते तो वो चीजें हमें मिल रही हैं। लेकिन उसके अगले साल तक आते आते बिल्कुल ये उल्टा काम करते हैं कि मतलब हम सिर्फ महंगा ROG phone भी फोकस करेंगे, बाकी कोई फोन निकालेंगे नहीं। इवन एक बात बताऊं, Asus 8Z देखा जाए तो आपके हर फेवरेट यूट्यूबर के पास गया था, लेकिन Asus वालों ने सबके फोन उठवा लिए। कुछ यूट्यूबर ने इसके वीडियो भी बना लिए, लेकिन वो पब्लिश नहीं कर पा रहे, Asus वालों ने मना कर रखा है। ये अजीबोगरीब घटनाएं होती रहती है कि फोन लॉन्च करना है कि नहीं करना है, करना क्या चाहते हो यार पहले ये डिसाइड कर लो। और फाइनली मैं एक ऐसे फोन्स के बारे में बात करने वाला हूँ जिसके बारे में आप लोग का जानना जरूरी, क्योंकि एक इंपॉर्टेंट चीज है। अभी देखा तो मार्केट में मैंने देखा था ऑफलाइन और ऑनलाइन कुछ ऐसे फोन्स आ गए पांच से दस हजार की रेंज में, क्लेम करते कि चार जीबी रैम मिल जाएगी, फोर्टी एट एम पी का क्वाड कैमरा मिल जाएगा, ये मिल जाएगा, वो मिल जाएगा, लेकिन क्वालिटी उसमें होती नहीं है। ऑफलाइन में मैंने एक फोन चेक किया था, ऐसा बोल रहे थे छह हजार रुपए में चार जीबी रैम ये सब आ जाएगा। मैंने फोन चालू किया, पंद्रह मिनट लग गए उसे बूट होने में। और यहाँ पे मैं सिर्फ एक किसी कंपनी के बारे में बात नहीं कर रहा, बहुत सारी कंपनीज हैं ऐसी जो मार्केट में ऐसा कर रही हैं। मतलब ये वो कंपनीज है जो कोई वेल नोन नहीं है, मतलब यहाँ पे किसी बड़ी कंपनी का नाम नहीं ले रहा, ये कुछ ऐसी कंपनीज जिनका आप लोगों ने कभी नाम भी नहीं सुना होगा, ऐसी ऐसी आ गई मार्केट में। यहाँ पे बॉक्स पे लिख देंगी पांच हजार एम एच की बैटरी, फोन का बैक पैनल खोल के देखो पीछे मिलेगी ढाई हजार एम एच की बैटरी। इस टाइप की घटनाएं बहुत ज्यादा हो रही हैं और काफी सारी ऐसी छोटी छोटी कंपनीज आ गई जो बिल्कुल ही ऐसे फोन बना दी, देखने में तो ऐसा लगे क्या फोन है, लेकिन इंटरनली जो होगा ना फोन में वो पूरा होगा यहाँ पे कचरा। अब चार पांच हजार दस हजार की रेंज में फोन है। इवन मैंने देखा है कि अमेजन भी बिक रहे हैं, यहाँ पे फ्लिपकार्ट पर भी बिक रहे हैं। फ्लिपकार्ट पर भी लोगों ने बोल रखा है कि ऐसे worst Phones है बिल्कुल भी मत लेना, ऑफलाइन में दुकान वाले ऐसे फोन को बेच रहे हैं। तो कहने का मतलब है कि ऐसे कोई भी अननोन ब्रांड का फोन अगर आपको देखने को मिले जिसके अंदर ये कहा जा रहा है कि इसमें ये फीचर है, ये है चीजें, वो चीजें, यार इन सबसे यहाँ पे दूर रहना। अभी पिछले साल की ही बात है, एक वेबसाइट देखने को मिली थी जहां पर रियलमी रेडमी के नकली जैसे फोन देखने को मिल रहे थे और क्लेम किया जा रहा था उसमें ये फीचर है वो फीचर है। जब ऑर्डर करो तो सिर्फ खाली डब्बे ऐसा फोन मिलता था। हालांकि इस टाइप की चीजें हो रही है मार्केट में, तो इन सबसे दूर रहो। और मेरा एक प्रॉपर सजेशन ये रहेगा कि किसी भी रेप्यूटेड कंपनी का एक फोन ले लो जिसके बारे में आप जानते हो, नाम सुनो। किसी भी नए कंपनी भले ही वो कितनी भी अच्छी डील प्रोवाइड करे, आंख बंद करके उसके ऊपर भरोसा नहीं करना है। पहले उस कंपनी को अपने आप को साबित करने दो। एक बार कंपनी ने अपने आप को साबित कर दिया, अच्छे प्रोडक्ट्स निकाल दिए, फिर भले ही आप उसके प्रोडक्ट्स आके ले सकते हो। फिर मैं खुद रिकमेंड करूंगा अगर वो सही प्रोडक्ट बना रही है तो। लेकिन कोई भी नई कंपनी है, कोई भी अननोन ब्रांड आके बड़े बड़े क्लेम करता है, प्लीज उससे आप दूर रहिए। इवन मेरा सजेशन ये रहेगा आप इन्फिनिक्स जैसी कंपनी का फोन ले लो। इन्फिनिक्स वाले भी हीलियो पी ट्वेंटी टू से बहुत आगे बढ़ चुके हैं, अभी सबको सुधरने की जरूरत है यहाँ पे। तो देखते हैं यार आगे की कहानी क्या रहती है, लेकिन फिलहाल के तौर पे ये थे कुछ रियली Worst Phones. बाकी ये लिस्ट आपको कैसी लगी, आपको इस वीडियो में क्या इंटरेस्टिंग लगा मुझे नीचे कमेंट में बताना ना भूलो। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद है तो लाइक करो, चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब करो। Thank you video देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.